नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. एक बड़ा खुलासा करूंगा गोपाल शर्मा पर। ये ठीक वैसे ही है जैसे कोमल शर्मा के मारते पीटते डंडे आए थे कि ये जुवेनाइल है, पुलिस क्या कह रही है। एक बड़ा खुलासा हुआ है इस शख्स के पिता को लेकर, वही बात करूंगा आज। बाबा साहब ने जो पत्रिका अखबार शुरू किया था मूकनायक, उसके सौ साल पूरी है, उस पर ही बात करूंगा। शर्जील को लेकर भी बात करूंगा कि जो खबर फैलाई जा रही है कि उस, उसने कहा है कि हिंदू राष्ट्र हो, तो उसको लेकर क्या प्रतिक्रिया आप लोगों की, उस पर ही बात करूंगा। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं आज मूकनायक पहले हम आते हैं। बाबा साहब ने आज से सौ साल पहले पत्रकारों को, इस देश की मीडिया को, इस देश की पत्रकारिता को चोर और सवर्णों का गिरोह कहा था, जो बाबा साहब की उस समय आलोचना करता था। जब बाबा साहब S C S T O B C minority, अछूत और शूद्र जो हुआ करते थे, उनकी लड़ाई लड़ रहे थे। हालात लगभग आज भी वही हैं। आज भी हम लोग को जातिवादी कहा जाता है, हम लोग को गाली दिया जाता है। और सोचिए कि वो कहते हैं कि उसका खून खून है, हमारा खून पानी है, उसका धर्म धर्म है, हमारा धर्म बेकार है। वो ऐसा लगता है जैसे उसके बाप का देश है। तो इस पर ही बात करूंगा, लेकिन आज ही मीडिया नहीं बदला, इसलिए मैं S C S T O B C minority के लोगों से कह रहा हूँ, जो बाबा साहब का नहीं हुआ वो आपका क्या होगा। आज तो हालात और बदले, ख़राब हुए हैं। तो सौ साल पहले बाबा साहब ने अपनी पत्रिका अखबार शुरू किया था, आज सौ साल हो रहे हैं। आज आपके पास सोशल मीडिया है, यूट्यूब चैनल्स हैं, आपके अपने मैगजीन्स हैं, अपने अखबार है, उसको देखिए, उसको पढ़िए। और जो सवर्णों का, जातिवादियों का, मनुवादियों का जो अड्डा है, उसको आप विरोध कीजिए। हो सकता है कोई आके मनुवादी, जातिवादी, ब्राह्मणवादी आधा घंटा आपके बारे में बात कर ले, लेकिन साढ़े तेईस घंटा उसके चैनल पर क्या चलता है ये भी ज़रूर देखिए। तो मैं फिर कह रहा हूँ, जो बाबा साहब का नहीं हुआ वो आपका क्या होगा। इसलिए मैं सौ साल पूरे होने पर कह रहा हूँ कि बाबा साहब के आज भी हालात नहीं बदले हैं। और आज भी S C S T O B C minority जब उस समय शूद्र और छूत के साथ जो व्यवहार करते थे, जब संविधान बना, जब हम S C S T O B C minority हुए, तो आज भी हमारे साथ यही व्यवहार हो रहा है। तो इसका विरोध कीजिए, बहिष्कार कीजिए। जब आते हैं गोपाल शर्मा पर, कहा जा रहा है कि गोपाल शर्मा की पिता की मौत बीस साल पहले हो गई और वो सत्रह साल का है। लोग सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं कि बीजेपी इंतज़ार कर रही है कि उसको चुनाव कहाँ से लड़ा है। दिल्ली में नॉमिनेशन का डेट हो ख़त्म हो गया है, खैर चुनाव आयोग तो उनकी बपौती है, हो सकता है कि डेट पीछे करके भर्ती कर दे, तो फिर कहाँ से लड़ेगा। तो यूपी में इसके बाद चुनाव होंगे, बंगाल में होंगे या बिहार में होंगे, तो इनको यहाँ से भी चुनाव का टिकट दिया। जब ये बग्गा को दे सकते हैं, साध्वी प्रज्ञा को दे सकते हैं, तो इसको भी दे सकते हैं। लेकिन सवाल है कि जब उसकी उम्र सत्रह साल है, उसके पिता की बीस साल पहले डेथ कैसे हो गई, एक सवाल। दूसरा सवाल, राजेंद्र प्रसाद सिंह ने बहुत शानदार लाइन लिखी है कि बदमाश जो होता है वो पुलिस को देख के भागता है, लेकिन इसकी तस्वीर देखिए, ये गोली चलाने के बाद पुलिस की तरफ लौट रहा है। इसका मतलब है कि क्रोनोलॉजी समझिए कि ये पुलिस की मिली भगत है और पुलिस किसके इशारे पर काम कर रही वो समझना पड़ेगा।
अब आ, लोग जो हिंदू मुस्लिम राष्ट्र पर जो बात कर रहे हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ कि हिंदू मुस्लिम जब भी आप बात करेंगे आप भी बीजेपी आरएसएस को नहीं हरा पाएंगे। इसको ब्राह्मणवादी और सनातन कहना पड़ेगा। ये हिंदू आतंकवादी नहीं है, ये ब्राह्मण आतंकवादी है, ये सनातनी आतंकवादी है, ये ब्राह्मणवादी आतंकवादी है, मनुवादी आतंकवादी है, जातिवादी आतंकवादी। इस देश में S C S T O B C के लोग भी हिंदू हैं, लेकिन वो आतंक नहीं करते हैं। वो भी हिंदू धर्म रिलीजन को मानते हैं, वो हिंदू धर्म में है, लेकिन ये जो आतंक फैलाता है इस देश में वो जातिवादी, ब्राह्मणवादी, मनुवादी, सनातनी है ये। और इनका विरोध कीजिए। इसको Hindu S C S T O B C भी हिंदू है इस देश में, बुद्धिस्ट है, सिख है, उसका कोई लेना देना नहीं, वो सब के सब विक्टिम है। अब शरजील पर आते हैं। शरजील को लेकर कहा जा रहा है, ये जो खबर फैला रहे हैं कि शरजील ने कहा कि इस्लामिक राष्ट्र हो तो गुनाह है। चलिए बहुत अच्छा, संविधान में इस्लामिक राष्ट्र की बात नहीं है, लेकिन इनसे पूछे कि इनके बाप का देश है जो दिन भर हिंदू राष्ट्र, ब्राह्मणवादी राष्ट्र, मनुवादी राष्ट्र, जातिवादी राष्ट्र कहते रहते हैं। मोहन भागवत रोज कहता है ये ये ब्राह्मणों का देश है, उसके हिंदू पर मत जाइए, वो आपको ठगता है। मान्यवर साहब कहते थे वो आपको हिंदू कहेगा जब वोट की ज़रूरत है, जैसे ही आपका वोट ले लेगा तब आपको वो S C S T O B C minority कहता है। तो शरजील कह रहा है तो आपको तकलीफ हो रही है। कल कोई सिख कहेगा कि ये सिख देश हो तो तकलीफ होगी, जब कल कोई बौद्ध कहेगा बौद्ध देश हो तो तकलीफ होगी, कल कोई जैनी कहेगा कि जैन देश हो तो तकलीफ होगी। लेकिन ये आपके बाप का देश है, आप रोज कहिए कि ब्राह्मण राष्ट्र बनाएंगे, सनातन राष्ट्र बनाएंगे, सनातन धर्म जिंदाबाद। सबको इस देश में हक है अपने अपने मजहब के प्रचार प्रसार करने का, लेकिन वो आपका निजी प्रैक्टिस होना चाहिए, आप उसको संविधान पर लागू नहीं कर सकते। शरजील नहीं है इस देश के संविधान का विद्रोह, सब खत्म करना चाहिए। इस देश में संविधान के खिलाफ कौन है? जो जातिवादी, ब्राह्मणवादी, मनुवादी और सनातनी है। इस बात को समझना चाहिए। और इस गुंडे की तस्वीर देखिए, ये इसको इसको टिकट भी मिल जाएगा। हिंदू महासभा ने कह दिया कि हम इसको सम्मानित करेंगे। इनके सारे नेता कह रहे हैं, अगर आप लोग अब भी नहीं समझ रहे हैं तो ये आपकी फॉल्ट है। और इसको हिंदू आतंकवादी मत कहिए। मैं इस देश के S C S T O B C minority से अपील करता हूं कि इसको सनातनी, ब्राह्मणवादी, मनुवादी कहिए। और ये आप समझिए, इस देश में एस सी हिंदू और मुस्लिम नहीं है, इस देश में सिख है, बुद्ध, ईसाई है। और सबसे बड़ा है कॉन्स्टिट्यूशनल टर्म्स इस्तेमाल कीजिए, S C S T O B C minority है हम लोग, और हम लोग इस देश के ब्राह्मणवादी ब्राह्मणी राष्ट्र के खिलाफ हैं। और आरएसएस कोई हिंदू नहीं है, वो ब्राह्मणी राष्ट्र आता है, सनातनी राष्ट्र आता है। इस आ, अंतर को आपको समझना पड़ेगा। और ये ब्राह्मणवादी आतंकवादी है, ये मनुवादी आतंकवादी है, जातिवादी आतंकवादी, इसको समझना पड़ेगा। इस देश में अरबों सौ करोड़ लोग हिंदू हैं और वो इस तरह के काम नहीं करते हैं। जो S C S T O B C Hindu है, जो अपने धर्म के कॉलम में हिंदू लिखते हैं, लेकिन वो इस देश के साथ हैं, इस संविधान के साथ हैं। जो संविधान के साथ नहीं है, जो आरक्षण के साथ नहीं है, जो तिरंगे के साथ नहीं है, वही ब्राह्मणवादी है, जातिवादी, मनुवादी है, और उसका विरोध कीजिए। और शरजील कह दे इस्लामिक राष्ट्र तो आपके पेट में मरोड़ उठ जाता है, और जब कोई हिंदूवादी राष्ट्र कहता है, ब्राह्मणवादी राष्ट्र कहता है, तब पेट में मरोड़ नहीं उठता है। इसलिए बाबा साहब ने सौ साल पहले अखबार शुरू किया था, इस देश की मीडिया का, अखबार का बाइकॉट कीजिए, तभी आप बाबा साहब के सपनों का भारत बना पाएंगे, संविधान का भारत बना पाएंगे। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।